Hey everyone, so thumbnail से आप लोग को क्लियर हो चुकी है कि आज की हमारी टॉपिक क्या होने वाली है, Oxidative phosphorylation, राइट। भाई Electron Transport Chain के बारे में तो सबने सुना ही होगा। तो ये किसका पार्ट है? Oxidative phosphorylation का। बेसिकली Oxidative phosphorylation में होता क्या है, ATP बनती है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। भाई ATP तो बहुत इंपॉर्टेंट है सेल के लिए, उसे एनर्जी किस फॉर्म में मिलती है? ATP के फॉर्म में ही तो मिलती है। सो Oxidative phosphorylation दो टर्म से मिलकर बना हुआ है, ऑक्सीडेटिव और फॉस्फोराइलेशन। ऑक्सीडेटिव यानी कि इसमें ऑक्सीडेशन होगा और फॉस्फोराइलेशन यानी कि यहाँ की फॉस्फेट ऐड होगा। फॉस्फेट ऐड होगा तभी तो ATP बनेगी। और ऑक्सीडेशन जो स्टेप होगा वो ETC होगा, यानी कि Electron Transport Chain में क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। सो, इसे हम लोग डिफाइन कैसे कर सकते हैं? Oxidative phosphorylation एक प्रोसेस होता है जिसके द्वारा क्या NADH और FADH2 के अंदर जो एनर्जी स्टोर्ड होता है उसी एनर्जी को यूज़ करेंगे हम लोग ATP बनाने में। It is the process by which energy stored in NADH and FADH2 is used to produce ATP. Oxidative phosphorylation mitochondria के इनर मेम्ब्रेन में होती है। तो ये है हमारी माइटोकॉन्ड्रिया, प्यारी सी mitochondria. This is the outer membrane and this is the inner membrane. यही इनर मेम्ब्रेन यहाँ पे Oxidative phosphorylation होती है। और इनर मेम्ब्रेन और आउटर मेम्ब्रेन का जो बीच का स्पेस होता है उसे इंटर मेम्ब्रेन स्पेस कहते हैं एंड मिडिल पोर्शन को मैट्रिक्स बोलते हैं। Oxidative phosphorylation हो रहा है तो यहाँ पे मैट्रिक्स और इंटर मेम्ब्रेन स्पेस ये दोनों का रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ओके, तो आगे हम लोग डिटेल में इसे पढ़ने वाले हैं। ओके, तो हमारी बॉडी में रेस्पिरेशन होती है। तो रेस्पिरेशन का मतलब क्या है, O2 हम लोग लेते हैं और CO2 release करते हैं। तो रेस्पिरेशन का सिंपल सा मोटो क्या है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है रेस्पिरेशन का, टू प्रोड्यूस ATP। ATP बना, ATP बनाना इसका सिंपल सा मोटो होता है, ये याद रखना है आपको। ओके, देखो O2 हम लोग लेते हैं तो O2 proton के साथ मिलकर यानी कि हाइड्रोजन के साथ मिलकर वाटर बनाता है। वो कैसे बनाता है आगे हम लोग देखने वाले हैं। सो, ये है Oxidative phosphorylation का प्रोसेस जिसमें कि पांच कॉम्प्लेक्स इन्वॉल्व होती है। पांचों कॉम्प्लेक्स मिलके ATP बनाती है। ओके, कॉम्प्लेक्स वन, कॉम्प्लेक्स टू, देखो यहाँ पे है कॉम्प्लेक्स टू, यहाँ पे है complex three, complex one, complex two, complex three, complex four and complex five. तो ये जो कॉम्प्लेक्स वन, टू, थ्री एंड फोर, चार कॉम्प्लेक्स जो होती है वो ETC के अंदर आती है, यानी कि Electron Transport Chain. और मैंने क्या बताया था, Electron Transport Chain में क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है, यानी कि ये चारों कॉम्प्लेक्स में ऑक्सीडेशन होगा। ऑक्सीडेशन मतलब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये चारों कॉम्प्लेक्स में इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा।
और कॉम्प्लेक्स फिफ्थ, कॉम्प्लेक्स फिफ्थ के अंदर क्या होता है, फॉस्फोराइलेशन होता है, यानी कि यहाँ पे फॉस्फेट ऐड होगा और ATP बनेगी। ये याद रखना है यहाँ पे कि कॉम्प्लेक्स फाइव के अंदर आके ATP बनता है। ओके, तो कॉम्प्लेक्स फिफ्थ का नाम है ATP सिंथेज कॉम्प्लेक्स। सारे कॉम्प्लेक्स का अलग-अलग नाम है और सारे कॉम्प्लेक्स का नाम हमें बिल्कुल याद रहना चाहिए। ओके, तो कॉम्प्लेक्स फाइव का नाम है ATP सिंथेज कॉम्प्लेक्स। नाम से क्लियर है ATP सिंथेज, यानी यहाँ पे क्या होगा, ATP का सिंथेसिस होगा। और देखो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स वन, थ्री और फोर, यहाँ देखो ये तीनों से क्या हो रहा है, प्रोटॉन यानी कि हाइड्रोजन मैट्रिक्स से इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में जा रही है। वन, थ्री एंड फोर, टू से नहीं जा रही है। टू से देखो यहाँ मैंने दिखाया कि टू से नहीं जा रही है, तो इसे याद रखना है कि वन से जाती है, थ्री से जाती है एंड फोर से। ये तीनों कॉम्प्लेक्स क्या करती है, मैट्रिक्स से प्रोटॉन को उठाती है और उसे इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में फेंक देती है। This is the matrix and this is the intermembrane space. ये इंटरमेम्ब्रेन स्पेस कैसे है, मैंने बताया था, क्योंकि Oxidative phosphorylation कहाँ होती है, इनर मेम्ब्रेन में, और माइटोकॉन्ड्रिया डबल लेयर्ड होती है, तो ये इनर मेम्ब्रेन है और इसके इधर भी तो एक मेम्ब्रेन होगी, आउटर मेम्ब्रेन, तो उन दोनों का स्पेस क्या हुआ, इंटर मेम्ब्रेन। और यहाँ पे बीच में क्या होगा, मैट्रिक्स होगा। मैट्रिक्स में बहुत सारे हाइड्रोजन पड़े हुए हैं, वही हाइड्रोजन ये कॉम्प्लेक्स पकड़ती है, कॉम्प्लेक्स वन, कॉम्प्लेक्स थ्री एंड कॉम्प्लेक्स फोर, और उसे क्या करते हैं, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में डाल देती है। और उसी हाइड्रोजन को, इंटर मेम्ब्रेन में पड़े हुए हाइड्रोजन को कॉम्प्लेक्स फाइव यूज़ करती है और उसी की हेल्प से ATP बनती है। ओके, ओवरव्यू तो समझ में आ गई, अब इसे डीपली पढ़ते हैं। Electron Transport Chain ये क्या होती है, एक सीरीज़ होती है प्रोटीन कॉम्प्लेक्सेस की जो एम्बेडेड होती है माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में। और Electron Transport Chain में कितने कॉम्प्लेक्स होते हैं, चार कॉम्प्लेक्स। और यहाँ हमें चारों कॉम्प्लेक्स के नाम याद करने हैं। कॉम्प्लेक्स वन, कॉम्प्लेक्स वन का नाम क्या है, NADH dehydrogenase. Complex two, complex two का क्या नाम है, सक्सीनेट डीहाइड्रोजिनेज। कॉम्प्लेक्स थ्री, इसका नाम है cytochrome BC। And complex four का नाम है साइटोक्रोम ऑक्सीडेज। ये फिंगर पे याद होने चाहिए। कॉम्प्लेक्स वन है NADH dehydrogenase, कॉम्प्लेक्स टू है सक्सीनेट डीहाइड्रोजिनेज एंड कॉम्प्लेक्स थ्री है साइटोक्रोम बीसी, कॉम्प्लेक्स फोर है साइटोक्रोम ऑक्सीडेज। देखो कॉम्प्लेक्स वन का नाम NADH dehydrogenase क्यों है?
क्योंकि कॉम्प्लेक्स वन क्या करती है, मैट्रिक्स में पड़े हुए NADH को कन्वर्ट करती है NAD plus plus H plus में। ओके, मैट्रिक्स में क्रेब्स साइकिल चलती है, उसी से NADH का फॉर्मेशन होता है। वही कॉम्प्लेक्स वन क्या करती है, उसको ब्रेक करती है। किसकी हेल्प से? NADH डीहाइड्रोजिनेज की हेल्प से। इसीलिए कॉम्प्लेक्स वन को NADH डीहाइड्रोजिनेज कहा जाता है। कॉम्प्लेक्स वन का एक और नाम है NADH coenzyme Q oxido reductase. Okay, this is the first protein in the electron transport chain. पहला कॉम्प्लेक्स यही है। NADH डीहाइड्रोजिनेज की हेल्प से जब NADH का ऑक्सीडेशन होता है तो यहाँ दो इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है और यही इलेक्ट्रॉन हेल्प करती है कॉम्प्लेक्स वन की प्रोटॉन को मैट्रिक्स से इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में पहुँचाने के लिए। मतलब इलेक्ट्रॉन हेल्प कर रही है मैट्रिक्स से हाइड्रोजन को इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में ले जाने के लिए। ओके, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ हेल्प करती है, उसके बाद ये आगे की ओर चली जाती है, यानी कि यहाँ वो ट्रैवल करती है Electron Transport Chain, यहाँ इलेक्ट्रॉन का ही ट्रैवल होता है। तो इलेक्ट्रॉन फाइनल इसका एक्सेप्टर जो होता है इलेक्ट्रॉन का, वो ऑक्सीजन होता है। फाइनली इलेक्ट्रॉन कॉम्प्लेक्स फोर में जाता है, जहां वो ऑक्सीजन की हेल्प करता है हाइड्रोजन के साथ बाइंड होने में, जिसकी वजह से वाटर का फॉर्मेशन होता है। सबसे पहले ये इलेक्ट्रॉन कॉम्प्लेक्स वन की हेल्प करती है चार प्रोटॉन को इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में ले जाने के लिए। उसके बाद ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलती है, उसके बाद को एंजाइम यूबी क्विनॉन के पास पहुँचती है। ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स टू के पास नहीं जाती है, यूबी क्विनॉन के बाद ये कॉम्प्लेक्स थ्री में जाती है, वहाँ हेल्प करती है प्रोटॉन को इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में ले जाने के लिए। उसके बाद ये साइटोक्रोम सी के पास जाती है, उसके बाद वहाँ से ट्रेवल होके ये कॉम्प्लेक्स फोर में जाती है, वहाँ भी ये हेल्प करती है प्रोटॉन को इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में ले जाने के लिए। उसके बाद यहाँ ये ऑक्सीजन की हेल्प करती है हाइड्रोजन के साथ बाइंड करके वाटर बनाने के लिए। अब देखते हैं कॉम्प्लेक्स वन में ये इलेक्ट्रॉन कैसे कैरी होता है। सबसे पहले ये इलेक्ट्रॉन एफ एम एन के पास जाता है, उसके बाद ये एफ ई एस के पास जाता है, उसके बाद ये कोएंजाइम यूबीक्विनॉन क्यू जो है उसके पास जाता है। यहाँ पे कोएंजाइम यूबीक्विनॉन एक मोबाइल प्रोटीन होता है, यानी कि ये मूव करती रहती है, ये स्टेशनरी नहीं होता है। जैसे कि कॉम्प्लेक्स वन टू थ्री फोर फाइव ये क्या होता है, ये फिक्स रहता है, ये मूव नहीं करता है, लेकिन यूबीक्विनॉन मूव करती है, ये यहाँ से इलेक्ट्रॉन लेके उसके बाद बाहर निकल जाती है, लेकिन ये कॉम्प्लेक्स टू के अंदर नहीं जाती है। उसके बाद क्यू के बाद जो इलेक्ट्रॉन होता है वो डायरेक्ट कॉम्प्लेक्स थ्री के अंदर चली जाती है, टू के अंदर नहीं जाती। इसीलिए कॉम्प्लेक्स टू क्या करता है, प्रोटॉन को पंप नहीं कर पाता है, यानी कि वो मैट्रिक्स से इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में प्रोटॉन को भेज नहीं पाता है।
अब देखते हैं कॉम्प्लेक्स टू। कॉम्प्लेक्स टू का नाम है सक्सीनेट डीहाइड्रोजिनेज। इसका एक अदर नाम होता है सक्सीनेट क्यू ऑक्सीडो रिडक्टेज। तो इसका सक्सीनेट डीहाइड्रोजिनेज नाम कैसे पड़ा? जब क्रेब्स साइकिल में एक स्टेप है जिसमें सक्सीनेट से फ्यूमारेट का फॉर्मेशन होता है, तो वहीं पे क्या होता है, एफ ए डी से F A D H two का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, कॉम्प्लेक्स टू क्या कर रहा है, एफ ए डी एच टू को कन्वर्ट कर रहा है एफ ए डी में। तो यहाँ जो एंजाइम काम करती है वो सक्सीनेट डीहाइड्रोजिनेज होती है, तो इसीलिए इस कॉम्प्लेक्स का नाम सक्सीनेट डीहाइड्रोजिनेज रखा गया है। ओके, तो ये सेकेंड एंट्री पॉइंट होता है Electron Transport Chain का। इसमें दो कंपोनेंट होते हैं कॉम्प्लेक्स टू में, F A D and F E S. इसमें लेकिन प्रोटॉन पंपिंग एक्टिविटी नहीं होती है, ये सिर्फ पार्ट है, यहाँ से पंप तो हो नहीं रहा है। ओके, तो इलेक्ट्रॉन कॉम्प्लेक्स वन के बाद यूबी क्विनॉन के पास गई थी, उसके बाद वो डायरेक्ट कॉम्प्लेक्स थ्री में आती है। तो कॉम्प्लेक्स थ्री का नाम है साइटोक्रोम बी सी कॉम्प्लेक्स, इसका अदर नाम है साइटोक्रोम सी ऑक्सी रिडक्टेज। इसके तीन सब यूनिट होते हैं, आयरन सल्फर प्रोटीन एफ ई एस, जो F E S complex one में भी था और इसमें कॉम्प्लेक्स टू में भी था, तो आयरन सल्फर प्रोटीन एफ ई एस इसका भी सब यूनिट है, और साइटोक्रोम बी दूसरा सब यूनिट है, साइटोक्रोम सी इसका तीसरा सब यूनिट है। साइटोक्रोम क्या होता है, प्रोटीन कंटेनिंग हीम ग्रुप होता है। कॉम्प्लेक्स थ्री का जो साइटोक्रोम सी सब यूनिट होती है वो मोबाइल प्रोटीन होती है, वो यहाँ से मूव करती है, उसके बाद ये इंटर मेम्ब्रेन में चली जाती है। इंटर मेम्ब्रेन से होते हुए वो कॉम्प्लेक्स फोर पे जाके अटैच्ड रहती है। You can see here, ये साइटोक्रोम सी यहाँ से मूव कर रही है, कॉम्प्लेक्स थर्ड से मूव करते हुए ये इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में जा रही है और वहाँ कॉम्प्लेक्स फोर से जाके अटैच्ड हो रही है, यानी कि ये यहाँ से इलेक्ट्रॉन ले रही है। साइटोक्रोम थ्री में इलेक्ट्रॉन गई, साइटोक्रोम सी के पास गई, उसके बाद ये इलेक्ट्रॉन लेके साइटोक्रोम, साइटोक्रोम सी इलेक्ट्रॉन लेके कॉम्प्लेक्स फोर के पास चली जाती है। उसके बाद जो कॉम्प्लेक्स फोर का पार्ट होता है साइटोक्रोम ए, साइटोक्रोम ए थ्री, वो उस इलेक्ट्रॉन को कैरी कर लेती है। कॉम्प्लेक्स फोर जिसे साइटोक्रोम ऑक्सीडेज बोला जाता है, final step of electron transport chain, ये फाइनल स्टेप है। यहाँ पे आके क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट स्टॉप होता है। इसमें क्या होता है, रिडक्शन ऑफ मॉलिकुलर ऑक्सीजन, जो ऑक्सीजन होती है, जो रेस्पिरेशन से ऑक्सीजन आ रही थी, वहाँ क्या होता है, उसका रिडक्शन होता है, यानी कि यहाँ पे हाइड्रोजन उससे जाके अटैच होगा। किसकी हेल्प से, इसी इलेक्ट्रॉन की हेल्प से जो एन ए डी एच से आ रही थी, एन ए डी एच से ही उसका जब ऑक्सीडेशन हुआ था तो दो इलेक्ट्रॉन वहाँ से लॉस हुई थी, वही इलेक्ट्रॉन मूव करते हुए कॉम्प्लेक्स फोर में आती है और यहाँ ऑक्सीजन की हेल्प करती है हाइड्रोजन से बाइंड होने में, जिसकी वजह से क्या होता है, वाटर का फॉर्मेशन होता है। कॉम्प्लेक्स फोर जो होता है, कॉम्प्लेक्स फोर में तीन इंपॉर्टेंट सब यूनिट होती है। पहला जो सब यूनिट होता है उसमें दो हीम ग्रुप होता है, A and A three, cytochrome A and cytochrome A three उसे बोलते हैं। सेकेंड सब यूनिट में दो कॉपर आयन होता है। इलेक्ट्रॉन जब कॉम्प्लेक्स फोर में पहुंचती है तो ये क्या करती है, मैट्रिक्स से दो प्रोटॉन को इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में ले जाने में हेल्प करती है। उसके बाद ये ऑक्सीजन की हेल्प करती है वाटर बनाने में। सो, यहाँ Electron Transport Chain स्टॉप होती है। उसके बाद जो यहाँ टोटल कितने प्रोटॉन इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में गए, मैट्रिक्स से total ten proton, ten hydrogen intermembrane space में गए। कैसे? चार गए कॉम्प्लेक्स वन से, चार गए फिर कॉम्प्लेक्स थ्री से एंड टू गए कॉम्प्लेक्स फोर से। और यही टोटल टेन प्रोटॉन किसकी हेल्प करती है, ATP बनाने में कॉम्प्लेक्स फाइव की हेल्प करती है। ओके, तो यहाँ ऑक्सीडेशन कंप्लीट होती है, यानी कि Electron Transport Chain यहाँ स्टॉप होती है। उसके बाद क्या होगा, फॉस्फोराइलेशन होगा। फॉस्फोराइलेशन कहाँ होगा? फॉस्फोराइलेशन कॉम्प्लेक्स फाइव में होगा। कॉम्प्लेक्स फाइव ATP सिंथेज कॉम्प्लेक्स, जिसे F naught F one particle भी बोलते हैं। इसके दो सब यूनिट होते हैं, F naught and F one. F naught में जो होता है प्रोटीन चैनल होता है प्रोटॉन के फ्लो के लिए, and F one sub unit matrix के तरफ होती है, जिसमें कि ATP सिंथेज प्रेजेंट होता है, जो एडीपी एंड इनऑर्गेनिक फॉस्फेट्स की हेल्प से ATP का फॉर्मेशन करता है। Oxidative phosphorylation यहाँ कंप्लीट होती है। उसके बाद हमें इसमें एक चीज़ याद रखनी होती है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन एनएडी के पास जाती है, उसके बाद एफएमएन के पास जाता है, उसके बाद कोएंजाइम यूबीक्विनोन के पास जाती है, उसके बाद इलेक्ट्रॉन कॉम्प्लेक्स थ्री में पहुंचती है, जहां वो सबसे पहले साइटोक्रोम बी के पास जाती है, उसके बाद साइटोक्रोम सी वन के पास जाती है, उसके बाद ये साइटोक्रोम सी के पास जाती है और साइटोक्रोम सी मूव करते हुए कॉम्प्लेक्स फोर के पास जाती है, उसके बाद वो वहाँ से साइटोक्रोम ए, उसके बाद साइटोक्रोम ए थ्री के पास जाती है, उसके बाद वो ऑक्सीजन के पास जाती है।